आईए मेरे साथ सभी लोग चलिए मिलके बनाते हैं तो मेरे घर पे आज महमान आने वाले हैं मेरा कुछ खाने का मन नहीं है यार क्या रोज रोज बनाएं क्या खाएं तो मैंने सोचा एक कुछ भी हलका सा बना लेती हूँ तो किचेन में गई तो देखा एक सेव रखा हुआ था अब इसके उपर का पार्ट निकाल देंगे और अच्छे से कट कर लेंगे आप लोग इसका छिलका भी उतार सकते हैं बट मैं नहीं उतारूंगी ऐसे बढ़िया कटिंग करूंगी छोटे छोटे पीसे कि यह भी हलदी बहुत होते हैं और टेस्टी भी तो बहुत अच्छे से कट कर लेंगे इसके उपर का जितना गंदा पार्ट है उसे निकाल के फेक देंगे चोटे चोटे तुकडों में बढ़िया कट कर लेंगे जब तक मैं कट कर रही हूं आप लोगों से रुकेस्ट है आप लोग मेरे वीडियो को ज़्यादा शेयर कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए बहुत ज़्यादा पसंद आये तो सस्क्राइब भी कर लेना बट कर जरूर देना इसे मुझे पता जल जाता है कि मेरी रेस्पी मेरा वीडियो आप लोगों को कैसा लग रहा है मुझे बहुत अच्छा लगेगा तो एक लेंगे केला बनाना उसे भी से मिसी प्रोसेच छोटे-छोटे तुकडों में कट कर लेंगे देखिए अब एक से इसके उपर का देखिए ऐसे धीरे-धीरे करके निकाल दीजे सारा इसकी जितनी बढ़िया कली है उसे निकाल लेंगे संत्रे की एक एक करके बढ़िया इसके उपर के रेसे भी निकाल के फेक देंगे ऐसे बहुत अच्छे से देखिए कम ज्यादा आप लोग अपने तर हो गए हैं अब मिक्सिंग बाउल में इसे भी रख देंगे थोड़ा सा लेंगे खर बूजा अब इसे भी कट कर लेंगे छोटे-छोटे पीसेस में इसके उपर का छिलका निकाल के फेक देंगे ऐसे भाई सारी चीजे बहुत हेल्दी हैं और टेस्टी है सच में आप लोग अ पून बहुत आपके शरीर में आएगा बहुत हेल्दी होंगे और टेस्टी लगेगी रेशपी एक लिंगे गाजर गाजर में बहूत चोटे-छोटे तुकडों में कटकर लेंगे कारेट ऐसे आप इसके पेलावा ओर भी कुछ सामान लेंगे कुछ चीजे लेंगे क्या फ् पसंदे तो एड करिएगा वरना इसकीब कर देजिए लेकिन इसारी चीजे बहुत अच्छी है तो फेक येगा आप लोग नहीं जरूर करिएगा बहुत अच्छी चीजे हैं हेल्दी है और टेश्टी हैं है ना फ्रेंड्स आप सभी को बहुत पसंद आएगी मेरी रेस्पी जो चीज बनाने वाले हूं एक लेंगे अनार के ऊपर का जितना छिलका है निकाल के फेक देंगे इसके दाने यूज करेंगे ऐसे सारे दाने निकाल लेंगे वीडियो बहुत लंबा हो जाए तो प्लीज इग्नोर कर देना क्योंकि छीलते हुए आप लोगों को दिखा रह मून इससे बहुत बढ़ेगा ब्लेड तो आप लोग अनार जरूर खाईएगा बहुत अच्छे से छील लेंगे अब कम ज्यादा आप लोग अपने तरीके से कर सकते हैं अब इसमें प्रेंट्स क्या आइड करेंगे काला नमक ये नॉर्मल नमक नहीं आइड करेंगे इसे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और फ्रेंट्स आइड करेंगे भूना हुआ जीरा और अमचूर पॉडर इसी में मिक्स कर ली हूँ मैं अब जैसे सारे मसाले एक में क्या भून के पीसे हुए होते हैं वैसे मैंने इसी डिब्बे में सारे मसाले आइड कर ले हूँ अब बढ़िया अच्छे से बहुत अच्छा लगता है फ्रेंट्स सारे फल और भी आप लोग आइड कर सकते हैं जो आप लोगों को पसंद हो कीवी भी आइड कर सकते हैं मुझे बट अहीं पसंद हैं अब बढ़िया प्लेटिंग करेंगे एक प्लेट में ऐसे फ्रेंड्स एक करके बढ़िया अच्छे से क्योंकि मेरे घर पे भाई महमान आये हैं तो महमानों को देना जरूरी है वो भी खुस हो जाएंगे फ़ल किसे नहीं पसंद है सभी को फ्रेंड्स पसंद एक लेंगे डिस्पाउजर वाली बढ़िया प्लेट या फिर बाउल आप इसमें थोड़ आप लोग अपने घर पे बनाईए और बढ़िया अच्छे से खाईए बढ़िया साफ सुथ्रे होते हैं आपको पता है क्योंकि आपने बनाया है यह कितने साफ हैं आपको पता ही है है ना प्रेंस बहुत अच्छे से मैंने बनाया है तो आप लोग सर्व कीजिए और महमान को खिलाइए अपने घर पे सभी को खिलाइए बहुत थेलदी है और टेस्टी है महमान भी आपकी तारीफ करेंगे बहुत धेर सारी कि हां मुझे बहुत अच्छी चीज खिलाई है तो आईए आप लोग इंज्वाइ कीजिए बहुत सुपर है डूपर है पॉफेक्ट वनी है मेरी आप फ्रूट्स चाट बनाई हूँ फल वाली चाट है ना फ्रेंट्स सच में मुझे तो बहुत पसंद आई मेरे घर पे महमानों को पसंद आई आप आप लोग जाए बनाए और खाईए प्यारी सी फैमिली के साथ इंज्वाइ कीजिए बहुत सुपर है डूपर है प बहुत परफेक्ट वने हैं यह मेरी फ्रूट्स चाट है अगर आप लोगों को और भी वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल पे जाके देख लेना बहुत अच्छी अच्छी चाट की रेश्पी पड़ी है वीडियो एक बार जरू ट्राइ करिएगा हमेशा की तरह सी तीन चीज लाइक शेर अंड सस्क्राइब थैंक्स पर वाचिंग